स्वागत है आप सभी का HIMWANT GK में। तो आज देखेंगे हम वन दरोगा एग्जाम के लिए जो महत्वपूर्ण जो टॉपिक रह सकते हैं उनसे संबंधित हम कुछ प्रश्न देखेंगे जो आगामी परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। तो आज हम देखेंगे जो हमारा टॉपिक है वह है मिश्र धातुएं, और ये एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिससे एग्जाम में क्वेश्चन अधिकतर पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं इसमें कि निम्नलिखित में कौन सी मिश्र धातुएं नहीं है। तो नहीं है पूछा गया है। एक है स्टील, दूसरा पीतल, तीसरा ब्रॉन्ज और चौथा हो गया तांबा। तो इसमें जो मिश्र धातुएं नहीं है वो हो जाएगा आपका तांबा, क्योंकि जो ये तांबा है ये मुक्त व संयुक्त दोनों अवस्था में प्राप्त किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये अयस्कों के रूप में भी पाया जाता है, संयुक्त अवस्था में ये जो पाया जाता है अयस्क के रूप में पाया जाता है। और जो तांबा का प्रयोग करते हैं हम ज़्यादातर मिश्र धातु के निर्माण में करते हैं, जिस जिसका तांबे का यूज पीतल में किया जाता है, ब्रॉन्ज में किया जाता है, स्टील बनाने के लिए तांबे का यूज किया जाता है। तो अगर इसका सही जवाब देखें तो हो जाएगा तांबा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, जस्तेदार लोहे की चादरें जंग से बची रहती हैं क्योंकि उनमें निम्नलिखित की परत विद्यमान होती है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, यशद। यशद यशद को हम जिंक भी कहते हैं, यशद को जिंक कहते हैं, ये आपने ध्यान रखना है। जस्ता बोलते हैं जिसे, जस्ता, जिंक, यशद तीनों एक ही का नाम है। तो इसमें लिखा गया है कि जस्तेदार लोहे की चादरें जंग से बची रहती है क्योंकि उनमें निम्नलिखित की परत विद्यमान होती है। तो उसमें जिंक की परत होती है, जस्ते की परत होती है। यह आपको घुमाने के लिए सब क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और इसका प्रयोग जो है होता है, जिंक का प्रयोग होता है, ये लोहे के प्रतिरक्षण में इसके बचाव के लिए किया जाता है, यह आपने ध्यान देना है। क्योंकि जो ये जस्तीकृत जिसमें लोहा होता है वो उस पानी, साबुन का साबुन का जो विलयन है, पेट्रोल हो गया, खनिज तेल हो गया, इनके प्रभावों को सहन कर सकता है, उनसे बचाव कर सकता है लोहे का। और लोहे को जंग रोधी बनाने में भी जस्ते की पॉलिश की जाती है, आपने ये ध्यान देना है। और इस प्रक्रिया को कहते हैं गैल्वेनाइजेशन। अगर लोहे को जंग से बचाना है तो उस पर जस्ते का जस्ते की पॉलिश की जाती है और उसे कहते हैं गैल्वेनाइजेशन। आपने ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं, आपके पास अब आता है तीसरा क्वेश्चन।
कि जो गैल्वेनीकृत लोहे पर लेप होता है, तो अब अगला क्वेश्चन है कि गैल्वेनीकृत जो लोहे पर लेप लेप लगाया जाता है वो जस्ते का लेप लेप लगाया जाता है। अभी हमने पढ़ा था ऊपर वाले क्वेश्चन में, जस्ता, यसद या इसको हम जिंक भी कहते हैं। तो जैसा ऊपर हमने व्याख्या की थी इस प्रश्न की, तो सेम यही होगा। अब आगे बढ़ते हैं, जो गैल्वेनाइज्ड लोहे के पाइप पर पर्वत परत होती है तो वो जस्ते की परत होती है। ये तीनों क्वेश्चन सेम है। अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा लोह धातु के क्षयकरण में आवश्यक है? तो लोहे के जो क्षयकरण में जो आवश्यक होती है वो हो जाती है क्षयकरण मतलब जंग लगना, लोहे पे जंग लगने में किसका किसकी उपस्थिति होती है, तो ये हो जाएगी आपकी ऑक्सीजन। अगर नमी की मात्रा ज़्यादा है लोहे में तो उसमें जंग लग जाएगा, इसको जंग लगना भी कहते हैं और इंग्लिश में इसको रस्टिंग ऑफ आयरन भी कहते हैं। तो आपने ध्यान देना है, ऑक्सीजन अगर नमी अगर लोहे पे लग गई तो उसमें जंग लग जाएगा और लोहा ख़राब हो जाएगा, आपने ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं, किस धातु से बनाई मिश्र धातु को हवाई जहाज़ तथा रेल के डिब्बे में पुर्जे के काम में लिया जाता है? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका जो एल्युमिनियम का प्रयोग है उसका प्रयोग हवाई जहाज़ और रेल के डिब्बे के पुर्जे के बनाने में काम में लिया जाता है, क्योंकि ये जो धातु होती है एल्युमिनियम धातु, ये तांबे और लोहे की तुलना में हल्की होती है, इसलिए इसका प्रयोग हम हवाई जहाज़ में भी करते हैं और रेल के डिब्बे के पुर्जे बनाने में करते हैं। और इसमें जंग भी नहीं लगता, जंग लगने की समस्या भी इसमें नहीं है, जबकि लोहे और तांबा एल्युमिनियम से भारी होते हैं तो उसका यूज ज़्यादा नहीं करते हैं, एल्युमिनियम का यूज करते हैं। आपने ये ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में, कौन सी एक धातु है जो अमलगम नहीं बनाती है? जो अमलगम नहीं बनाती है तो उसका आंसर हो जाएगा जस्ता, तांबा, मैग्नीशियम या लोहा। तो ये हो जाएगा लोहा। जो अमलगम बनता है वो बनता है पारा हो गया, पारा और अन्य तत्वों से मिलकर अमलगम बनता है, परंतु लोहा जो पारे के साथ नहीं मिलता है तो लोहे का अमलगम नहीं बन सकता है। तो अमलगम बनने के लिए पारे का यूज होता है और लोहा पारे के साथ नहीं मिलता, तो इसलिए लोहा अमलगम नहीं बना सकता, ये आपने ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं, अब बढ़ते हैं आगे। टाँका एक मिश्र धातु है। टाँका या इसको सोल्डर भी बोलते हैं, इसको सोल्डर भी कहते हैं। तो ये मिश्र धातु किसके मिक्सचर से बनता है ये आपने बताना है। तो इसका जवाब सही हो जाएगा टिन और सीसा। इसमें शीशे की जो परसेंट होता है वो होता है करीबन सिक्सटी एट परसेंट सीसा होता है और बत्तीस परसेंट अगर टिन का मिक्सचर होगा तो वो टंग टाँका बन जाएगा या इसको सोल्डर कहते हैं। आपने ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अब आगे क्वेश्चन पूछा कि कांसा एक मिश्र धातु है तो ये किस किस के मिक्सचर से बनता है? तो ये बन जाएगा तांबा और टिन, क्योंकि इसमें जो तांबे का परसेंटेज होता है वो अट्ठासी परसेंट होता है और टिन हो जाएगा आपका बारह परसेंट। तांबा और टिन मिला के कांसा बनता है, ये आपने ध्यान देना है। आगे बात करते हैं जर्मन सिल्वर में सिल्वर कितना प्रतिशत पाया जाता है। एक होता है जर्मन सिल्वर, तो उसमें सिल्वर की मात्रा कितने परसेंट होती है ये आपने बताना है। तो जर्मन सिल्वर जो है या इसको निकेल सिल्वर भी बोलते हैं, जर्मन सिल्वर सिल्वर को निकेल सिल्वर भी कहते हैं। इसमें तांबा, जर्मनी सिल्वर बना था, तांबा, तांबे से जस्ता हो गया इसमें, और निकल का एक क्या है मिश्र धातु है जर्मन सिल्वर। इसमें निकल, तांबा और जस्ता होता है। जबकि इसमें अगर बात करें सिल्वर, सिल्वर जीरो परसेंट होता है। ये सिल्वर इसमें चांदी नहीं होती है, ये आपने ध्यान देना, पर इसको जर्मन सिल्वर कहते हैं। कहीं कहीं आप कंफ्यूज हो सकते हैं जर्मन सिल्वर से, पर इसमें सिल्वर नहीं होगा, जीरो परसेंट, ये आपने ध्यान देना है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, अब बढ़ते हैं किसमें तांबे की मात्रा सर्वाधिक होती है। तो पीतल है, कांसा है, जर्मन सिल्वर है, गन मेटल यहाँ पे है। तो इसमें सबसे ज़्यादा यदि तांबे की मात्रा है तो सही जवाब हो जाएगा आपका कांसा। कांसे में अट्ठासी प्रतिशत तांबा होता है। और वहीं बात करें हम पीतल में तो सिक्सटी एट से सेवेंटी वन के परसेंट तांबा होता है, आप ध्यान देना। जर्मन में, जर्मन सिल्वर में तांबे की उपस्थिति लगभग पचास परसेंट और गन मेटल में लगभग तांबे की मात्रा हो जाएगी इसमें कम होती है, तो आपने ध्यान देना है गन मेटल में भी। तो आगे बात करते हैं, आप बढ़ते हैं, पीतल में कौन सी धातु का संयोग होता है। अगला क्वेश्चन है, पीतल में कौन सी धातु का संयोग होता है? तो वो हो जाएगा आपका सही जवाब तांबा और जस्ता। तो इसका सही जवाब होगा तांबा और जस्ता। आपने ध्यान देना है क्योंकि तांबे के अभी हमने परसेंट बताया इसमें सिक्सटी एट से सेवेंटी वन परसेंट, वहीं से जितना भी बचता है वो जस्ता होता है, तो आपने ध्यान रखना है। तो आप अगर इसको एक ट्रिक से याद करना चाहते हैं तो ये इसके लिए एक ट्रिक हो जाएगी कि पीतल के संबंध हो जाएगा पीता जी, पी से पीतल, ता से तांबा, जी से जिंक या जस्ता। इसकी ट्रिक है, ये आप ध्यान रख सकते हैं इस प्रकार से भी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो अब किसकी उपस्थिति में पीतल का रंग हवा में फीका पड़ जाता है? किसकी उपस्थिति के कारण पीतल का रंग फीका पड़ जाएगा? तो वो हो जाएगा आपका हाइड्रोजन सल्फाइड, यह आपने ध्यान देना है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि मिश्र धातु में किस पदार्थ के संयोग से निष्कलंक या स्टेनलेस स्टील अचुंबकीय हो जाता है। निष्कलंक हिंदी में बोलते हैं, स्टेनलेस, स्टेनलेस स्टील इंग्लिश में, तो आप ध्यान देना इसको कि मिश्र धातु में किस पदार्थ के संयोग से स्टेनलेस स्टील अचुंबकीय हो जाता है। तो ये हो जाएगा आपका सही जवाब निकेल। मिश्र धातु में जो निकल है उसका सहयोग करने से जो स्टेनलेस स्टील अचुंबकीय या नॉन मैग्नेटिक हो जाएगा। जबकि अगर इसको कठोरता प्राप्त करानी है तो इसमें कार्बन की मात्रा बढ़ाई जाती है, तो आपने ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए लोहे में क्या मिलाया जाता है। अब देखते हैं स्टेनलेस स्टील कैसे बनता है। तो स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए जो धातुएं यूज होती हैं वो हैं लोहा, क्रोमियम, मैग्नीज और कार्बन। आपने ध्यान देना है, इससे स्टेनलेस स्टील बन जाएगा लोहा, क्रोमियम, मैग्नीज और कार्बन से, तो आपने ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए लोहे में क्या मिलाया जाता है? स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए लोहे में क्या मिलाया जाता है? तो अभी हमने देख लिया था ये लोहा, क्रोमियम, मैग्नीज, कार्बन, ये अभी देख लिया था। आगे अगला क्वेश्चन है सोलह, स्टील में कार्बन होता है। स्टील में कार्बन की मात्रा होती है जीरो पॉइंट वन से दो परसेंट सिर्फ कार्बन होता है, जबकि इसमें आयरन की परसेंट ज़्यादा होता है, तो आपने ध्यान देना है। अगला क्वेश्चन है, जंग लगने पर लोहे के भार में क्या होता है? तो जंग लगने पर जो लोहे का भार हो जाएगा वो बढ़ जाएगा।
तो अगर लोहे पर जंग लगता है तो उसका भार बढ़ेगा। और लोहे पर जंग लगता है, अभी हमने पढ़ा था ऑक्सीजन और नमी की उपस्थिति रहेगी तो उसमें जंग लग जाएगा। और अगर ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ती है जिससे लोहे का भार क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। और उसका भार उतना ही बढ़ेगा जिस जितना उसने ऑक्सीजन ग्रहण किया होगा, तो उस प्रकार से उसका भार बढ़ जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और ये अंतिम क्वेश्चन होगा। अठारहवां क्वेश्चन है, धब्बा रहित लोहा बनाने में लोहे के साथ प्रयुक्त होने वाले महत्वपूर्ण धातु है, तो वो हो जाएगी क्रोमियम। तो आपने ध्यान देना। तो ये थे कुछ आज मिक्सचर जो धातुएं थे उनसे संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आगामी काफ़ी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं एक सवाल, और आपके वन दरोगा एग्जाम में भी ये महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो इसी प्रकार की वीडियो जान देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।